हेलो गाइज, वेलकम टू टेक्नो एरा, आज की जो अन्बॉक्सिंग है, वो बहुत इंटरस्टिंग होने वाली है, आज हमारे पास वीवो का एक लेटेस्ट फोन है, जो की है वीवो i73 और ये बहुत स्टाइलिश है, चलिए करते हैं इसके अन्बॉक्सिंग और देखते है हैं, इसमें हमें क्या क्या मिलता है, सबसे पहले हमें इसमें देखने के लिए मिलता है, जो की है एक बैक केस, जो की एक काफी अच्छी क्वालिटी का दिखरा है, कुछ डॉक्यमेंटेशन और एक सेम एजक्टेट टूल, फिलाल फोन को रखते हैं साइड में, और देखते हैं, इसके अंदर हमें क्या-किया मिलता है, इसके अंदर में देखने के मिलता है, एक एड़ाप्TER, जो कि है 33 वेट का विबो फ्लेश चारजर 2.0, और इसमें में देखने के मिलते हैंow ऐक टाइप C केबल, जो की काफी एच्छी य्वालिटी की है, और इसमें एक सबसे की फोन में हमें और क्या मिल्ता है सबसे पहले हम देखते हैं इसके पोर्ट एन बटन तो सबसे पहले हमें देखने के लिए एक 3.5 mm जेक microphone type c charging port और speaker grill side में देखें तो हमें इसमें मिलता है power button और volume up and down button दूसरी side की तरफ देखें तो हमें इसमें मिलती है sim tray और उपर की तरफ मिलता है हमें noise cancelling microphone अगर design और build quality की बात करें तो इसका design बहुत ज़्यादा ही unique है इस phone की highlight इसका design है अगर colors की बात करें तो इसमें 2 colors आते हैं एक है diamond flare जो हमारे पास है इसमें roman black करके दूसरा color भी आता है अगर इसकी thickness और weight के बारे में बात करें तो ultra sleek design आता है इसमें सिर्फ 7.38 mm और phone बहुत ज़्यादा comfortable है अगर आप इसमें हाथ में भी hold करेंगे तो heavy बिल्कुल नहीं लगेगा सिर्फ 170 gram weight है इसका में rounded frame आता है for better grip आप अच्छे से hold कर सकते हैं और back में इसमें AG glass यूज हुआ है और इसमें हाथों के निशान बिल्कुल नहीं आते हैं आपके fingerprints में बिल्कुल नहीं आएंगे और आपको इसका design बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है अगर display की बात करें तो इसमें 6.44 inches की AMOLED display देखने के लिए मिल जाती है जो की full HD resolution की साथ आती है with HDR 10 के साथ इसमें आपको कोई high refresh rate देखने के लिए नहीं मिलता है अगर display की बात करूँ तो काफी अच्छी है AMOLED screen है तो brighter भी है colors अच्छे दिखते हैं, sides के battles भी काफी छोटे हैं तो display से लिटेड आपको इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी अगर performance की बात करें तो इसमें आपको equivalent देखने के लिए मिलता है 8128 GB plus 3 GB extended RAM के साथ तो आप RAM कैसे extend कर सकते हैं, आपको setting में जाना है वहाँ पर आपका option मिलेगा RAM and storage space का वहाँ पर आप किल्क करेंगे तो आपको अपने internal memory से 2.59 GB RAM को देनी पड़ेगी तो जिससे आप 3 GB RAM create कर पाएंगे 3 GB RAM create करने के बाद, यह एक software का part actually कि आपकी जो hardware RAM है वह 80 GB है तो आप 3 GB RAM सिफ software के थरू create कर पाएंगे इसमें आपके कुछ apps जो है, वह जो आप RAM create कर रहे हैं उसके थरू work कर लेंगे तो यह है कि आप अच्छा perform कर पाएंगे और तो अपनी 8 GB RAM को आप 11 GB RAM कर सकते हैं तो यह एक अच्छा feature है जो कि काफी अच्छा decent processor है काफी time से use हो रहा है mostly companies सब भी use करती है G95 तो एक अच्छा processor है जो कि 12NM technology के साथ आता है इसमें आप gaming वगारा कर सकते हैं तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी gaming वगारा करने में low to high setting पे आप अच्छे खासे game खिल सकते हैं इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और multi tasking के लिए भी अच्छा processor है यह अगर आप इसके camera पे आए तो आपको triple camera का setup मिलेगा 64MP main camera, 2MP bouquet 2MP micro lens तो कि काफी अच्छा setup है तो company ने इसके camera पे भी काफी focus किया है कि इसकी highlight एक इसका camera भी है एक design है, एक camera है mostly भी वहों के phone के camera अच्छे ही रहते हैं तो front में आपको 16MP का एक camera देखने के लिए मिल जाएगा जो कि एक अच्छी selfie ले पाएगा front में आपको कुछ stabilization मिल जाएंगे एक पोट्रेट मोट के option मिल जाएंगे तो front camera भी इसका काफी अच्छा है दुबार असके rear camera पे आते हैं तो company ने काफी focus किया इसके rear camera पे वीवो के mostly phone camera से लिट्रेट अच्छे रहते हैं काफी अच्छी photo खिसते हैं जो कि एक digital zoom है उसके बाद अगर आप और इसमें filters देख सकते हैं तो इसमें आपको अलग-अलग filters देखने के लिए मिल जाएंगे ultra stable mode देखने के लिए मिल जाएगा तो काफी अच्छी फीचर है camera accelerated तो हमने इसमें काफी samples भी लिए हैं photos के तो आप देख सकते हैं कि आपको कैसे लगे तो कुछ main camera से photos लिए हैं तो आप देख के बताएं comment section में बताएं कि आपको कैसी लगी यह एक micro lens से कुछ photos हैं कुछ हमने इसकी night mode में लिए हैं night mode में normal और night mode में दोनों में लिए हैं तो आप बताना कमेट सेक्शन में नॉर्मल और अल्टर स्टेबल मोड दोनों में वीडियो शूट किए हमने इसमें और एक स्लो मो वीडियो भी बनाई है जो कि काफी अच्छी आई है तो स्लो मो तो इसका मुझे ठीक ठाक लगा अच्छा है उसके बाद अगर इसकी बैटरी पहे हैं तो इसमें आपको चारजर अमेच की बैटरी मिल जाएगी चूंकि 33 वाट के चारजर के साथ आती है यह पने तो चारहजर अमेच बैटरी यह आपको कैसी लगती है देखे मॉडल स्लीम है इसको अल्टरा स्लीम है तो आप इसमें ज्यादा बैटरी मिलेगी नहीं क्योंकि अगर बैटरी ज्यादा होगी तो आपको स्तना स्ली मोडर नहीं मिलेगा पर 33 वाट के साथ अगर नहीं चल पाएगा अगर इसके operating system की बात करें तो आपको इसमें Android 11 देखने के लिए मिल जाएगा उसके साथ आपको वीवो की तरफ से OneTouch OS 11.1 देखने के लिए मिल जाएगा जो कि उनका upgraded version है इसमें काफी अच्छे-च्छे वीचर आजाते हैं डार्क मोट का आजाता है आई प्रोटेक्शन का आ जाता है Hardware के साथ साथ शॉफटर भी बहुत जुरbon होता है क्योंकि software में हमें update के बाद नहीं फीचर मिलते हैं User Interface हमारा कैसे होता है तो software भी बहुत जुरूरी है तो अच्छा काम कराए भी वहने कस्टमाइज कर सकते हैं अलग-अलग options हैं बहुत सारे कि आपको किस तरीके करना है तो वह आप देख सकते हैं उसके बाद आप face unlock के भी change कर सकते हैं कि आपको face unlock में किस तरीके का icon या logo चाहिए तो वह भी हो सकता है इसमें साथ आप जो आपका charging logo या icon बनाता है आप उसे भी change कर सकते हैं उसके भी आपको बहुत सारे options देखने के लिए मिल जाएंगे तो वह भी आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं कि आपको कौन सा अच्छा लिग रहा है तो फंटा जो ऐसे 11.1 ने आपको बहुत सारे option दिये हैं कि आप कैसे अपने phone को थोड़ा attractive बना सकते हैं थ चैक कर रहा है तो बहुत अच्छा चला उसके बाद अगर face unlock पर आए तो face unlock भी प्रॉपर वर्क करता है इसका fastest है बहुत अच्छा वर्क करता है तो face unlock में भी हम इसमें कोई दिक्कत नहीं तो काफी बार try के हमने तो अच्छा response मिला pricing पर आए जो सबसे ज़्यादा important है तो एक 4G handset है जिसकी price है 29.90 अगर price के बारे में देखो तो वीव के phone offline market में ज्यादा target करते हैं तो price ठीक ठाक है इसका main highlight है इसका design और camera अगर आपको वह अच्छे लगे तो आप इसे purchase कर सकते हैं description में लिंक मिल जाएगा अगर आपके वीड़ अच्छी लगे तो like किजे subscribe किज और मिलते हैं नेक्स वीडियो में ऐसी एच्छी एच्छी अन बॉक्सिंग लेके